श्री आरपी पांडे जी को आफिस पहुँचने में देर हो चुकी थी। सोचा, अब आधे दिन की छुट्टी तो लेनी पड़ेगी। तब तक दादा के घर बाबा के दर्शन क्यों न कर लून। सो बाबा जी के श्री चरनों में जा पहुँचे। और बाबा जी ने उन्हें अपने चरनों में ऐसे बिठा लिया कि आधे दिन की छुट्टी का प्रशन भी शेश हो गया। पांडे जी सोचते रह गए कि अब तो पूरे दिन की छुट्टी लेनी पड़ेगी। तब बाबा जी ने कहा, अब जा, काम पर नहीं जाएगा क्या। सुनकर आप पुरे दिन की छुट्टी की अर्जी लगाने आफिस पहुँचे तो वहां हाजर बाबु आश्चर्य से बोल उठे, पांडे जी आप तो सुबह से यही है, तब ये छुट्टी की अर्जी कैसी। पांडे जी द्वारा शंका करने पर उसने उपस्तिती रजिस्टर पर उनके हस्ताक्षर भी दिखा दिये। हैरान से हुए पांडे जी जब अपनी सीट पर पहुँचे तो आसपास के अन्य कर्मचारियों ने भी उनके यहां उपस्तित होने की पुष्टी कर दी और कहने लगे कि आप तो सुबह से ही यहां बैठे काम कर रहे हैं। बाबा जी की इस दया का गुनगान करने के अलावा पांडे जी और क्या कर सकते थे। पर यह स्पष्ट हो गया कि बाबा जी पांडे जी का रूप धर कर वहां ये लिला कर रहे थे। जै गुरू देव।